तो दोस्तों आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए BSEL infrastructure realty limited का कंप्लीट शेयर एनालिसिस। जानेंगे इस video me hum इस कंपनी का कंप्लीट फंडामेंटल को और वीडियो के अंत में हम ये डिस्कस करेंगे कि हमें इस वक्त इस कंपनी पे निवेश करना चाहिए कि नहीं। और इस कंपनी के ऊपर वीडियो बनाने के लिए हमें दीपक जी ने कमेंट किया था, तो अगर आपका भी कोई क्वेरीज है तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सकें। और अगर दोस्तों आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है, जिससे आप ग्रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आप ग्रो में अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको हंड्रेड रुपीज़ का बोनस मिलेगा ग्रो की तरफ से, जिसका दोस्तों आप चाहे तो शेयर भी बाय कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफर कर सकते हैं। तो ये कंपनी जो है इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम करता है। इसका आप टोटल मार्केट कैप देख सकते हो 39.3 करोड़ का कंपनी का मार्केट कैप है। और करंट शेयर प्राइस देखेंगे तो चार रुपया छिहत्तर पैसा हाईएस्ट बनाया है इस साल में लगभग छः रुपये के आसपास। लोएस्ट प्राइस देखा जा, देखा जाए तो इस साल में इस कंपनी का लोएस्ट प्राइस दो रुपया छप्पन पैसा रहा और कंपनी का शेयर प्राइस दो रुपया छप्पन पैसे से इस वक्त जो है पाँच रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। उसके बावजूद भी इसका जो वैल्यूएशन है बहुत ही सस्ता है, तो आप लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे निवेश कर सकते हो प्राइस अर्निंग रेशियो के मुताबिक। बुक वैल्यू देखेंगे साढ़े उनचास रुपये के आसपास बुक बुक वैल्यू है कंपनी का। ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। इसका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड का जो नंबर्स है वो डेढ़ परसेंट के आसपास है और रिटर्न ऑन इक्विटी का भी नंबर्स वन पॉइंट नाइनटीन परसेंट का है। तो दोनों नंबर्स थोड़ा सा कम है, बट अच्छी बात यह है कि इस तरह की पेनी स्टॉक्स में आपको यहाँ पे नंबर्स जो है माइनस पर देख, देखने को नहीं मिल रहा है, प्लस पे है। फेस वैल्यू है कंपनी का दस रुपये का। तो और क्या क्या है देख लेते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आप देख सकते हो company is almost debt free और दूसरा stock is trading at zero point ten times its book value. तो बुक वैल्यू का भी नंबर्स बहुत ही अच्छा है। अभी आपको ये सब चीज़ें भी ध्यान रखना है। यहाँ पे देख सकते हो प्रोमोटर्स के बाद जो होल्डिंग है इस वक्त साढ़े सोलह परसेंट के आसपास होल्डिंग है और बीते तीन साल में इक्विटी पे रिटर्न देखोगे zero point thirty three percent जो है माइनस पे जा चुका है। प्रोमोटर्स ने अपना होल्डिंग्स बेचा बीते तीन सालों में लगभग दस परसेंट के आसपास। तो ये कुछ नेगेटिव पॉइंट्स था जो आपको ध्यान रखना है। अभी इसका सितंबर 2022 का अगर क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो 0.33 करोड़ का कंपनी के पास जो है एक्सपेंस हुआ है और सेल एक रुपये का नहीं हुआ है इस क्वार्टर में। तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट आपको दिखा देता हूँ। नेट प्रॉफिट में one one point forty three crore जो है कंपनी को इस क्वार्टर पे लॉस हुआ है। तो क्वार्टर एंड क्वार्टर जो है यहाँ पे नेगेटिव हमें देखने को मिला, क्योंकि आठ करोड़ से सीधा डेढ़ करोड़ का आठ करोड़ प्रॉफिट में था, जहाँ पे प्रॉफिट को कवर करके कंपनी डेढ़ करोड़ लॉस पे जा चुका है। तो क्वार्टर एंड क्वार्टर कंपनी के लिए ज़रूर नेगेटिव पॉइंट है। ईयर ऑन ईयर आपको देखना पड़ेगा। यहाँ पे देख सकते हो एक करोड़ का कंपनी के पास जो है एक्सपेंस हुआ है इस साल में रनिंग ईयर में, और कंपनी का सेल कुछ भी नहीं हुआ है। आप यहाँ पे देख सकते हो सेल जीरो है। लेकिन नेट प्रॉफिट अगर आप देखेंगे तो नेट प्रॉफिट में कंपनी जो है ग्यारह करोड़ प्रॉफिट में है। तो ये ईयर ऑन ईयर कंपनी का पाँच करोड़ से ग्यारह करोड़ जो है प्रॉफिट हो चुका है और ये जो है अदर्स बिजनेस है कंपनी के पास, जिसके कारण यहाँ पे कंपनी को प्रॉफिट हुआ है। तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर देखा जाए तो यहाँ पे देख सकते हो दो हज़ार बीस में कंपनी जो है सात करोड़ लॉस पे था। 2021 में कंपनी का लॉस जीरो हो चुका था, प्रॉफिट भी जीरो हो चुका था। फाइनली 2022 मार्च के अपडेट तक यहाँ पे पाँच करोड़ कंपनी प्रॉफिट में था, बट यहाँ पे रनिंग ईयर में यहाँ पे जो अपडेट है यहाँ पे देख सकते हो ग्यारह करोड़ जो है कंपनी इस साल पे प्रॉफिट में है। तो आपको ध्यान रखना है जो क्वार्टर एंड क्वार्टर नेगेटिव है तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर पॉजिटिव है, ये दोनों चीज़ें यहाँ पे आपको ध्यान रखनी है। और रही बात कंपनी का प्रॉफिट ग्रोथ, तो profit growth year on year profit होने के वजह से यहाँ पे साढ़े पंद्रह हज़ार परसेंट जो है प्रॉफिट ग्रोथ में कंपनी इस साल में प्रॉफिट में है। और इसका ये यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ का नंबर इसका कारण बढ़, बढ़, बढ़ चुका है। सेल्स ग्रोथ का नंबर यहाँ पे थोड़ा सा कम है, पच्चीस परसेंट है। सी ए जी आर भी कंपनी का बहुत ज़्यादा नेगेटिव पे नहीं है, थोड़ा बहुत ठीक ठाक है, लेकिन रिटर्न ऑन इक्विटी के मामले में कंपनी माइनस पे जा चुका है लगभग। तो ये भी चीज़ें आपको ध्यान रखना है, हर चीज़ परफेक्ट नहीं मिलेगा, कुछ अच्छा है तो कुछ कहीं पे कुछ गड़बड़ दिखेगा आपको। रही बात यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो यहाँ पे प्रोमोटर्स का होल्डिंग मैं आपको बता चुका हूँ sixteen point forty five percent का प्रोमोटर्स का होल्डिंग है और डोमेस्टिक इन्वेस्टर का जीरो है। यहाँ पे कुल मिला के पब्लिक का 84 परसेंट के आसपास जो है होल्डिंग है। तो दोस्तों एक पेनी स्टॉक्स है, इसी तरह से आपको नज़र रखनी है। पेनी स्टॉक्स बहुत ही रिस्की होता है, ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और एक पेनी स्टॉक्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो कंपनी का फंडामेंटल ओके ओके है, ठीक है, बहुत अच्छा नहीं है, बहुत ख़राब भी नहीं है, ठीक ठाक है, थोड़ा बहुत निवेश किया जा सकता है लॉन्ग टर्म के लिए। बट यहाँ पे कंपनी का सिचुएशन भी देखना पड़ेगा और आपको कौन सी समय पे इस पर निवेश करना है। तो चलिए अभी थोड़ा बहुत चार्ट पैटर्न को भी जान लेते हैं इस कंपनी का। तो चार्ट पैटर्न अगर देखा जाए तो यहाँ पे आज के दिन थोड़ा सा करेक्शन किया डेढ़ परसेंट के आसपास। अगर इसका मैक्स फाइव डे का चार्ट पैटर्न देखा जाए तो इस हफ्ते में कंपनी ने लगभग आठ परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है और यहाँ पे एक अच्छा चार्ट पैटर्न बना चुका है। बट यहाँ पे जो वीकली का शुरुआत में एक चार्ट पैटर्न बनाया है इसको क्रॉस नहीं कर पाया, तो हो सकता है आने वाले दिनों में थोड़ा सा और करेक्शन करे। तो यहाँ पे जितना करेक्शन करेगा आपके लिए यहाँ पे मौका बन सकता है। वन मंथ के चार्ट पैटर्न में यहाँ पे कंपनी ने दो परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है और यहाँ पे सिक्स मंथ का चार्ट पैटर्न अगर देखा जाए तो सिक्सटी फोर परसेंट का ठीक ठाक रिटर्न दिया है कंपनी ने। लगातार जो है सिक्स मंथ से अप ट्रेंड पे कंपनी चल रहा है। बट आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो है शेयर का प्राइस थोड़ा सा महंगा हो चुका है, तो वैल्यूएशन भी यहाँ पे महंगा हो चुका है। तो यहाँ पे आपको ऐसे समय पे कम से कम निवेश करना चाहिए। वन ईयर का चार्ट पैटर्न देखा जाए तो बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं गया है अभी भी, यहाँ पे सिर्फ छः परसेंट के आसपास जो है कंपनी ने रिटर्न दिया है एक साल में। मैक्स फाइव ईयर में लगभग चौबीस परसेंट के आसपास कंपनी गिर चुका है और इसका शेयर प्राइस पाँच साल पहले छः साढ़े छः रुपये के आसपास हुआ करता था। ये दो हज़ार अठारह की बात है। 2018 से लेके 20 तक जो कोरोना के टाइम पे कंपनी एकदम सीधा पचास पैसे पे भी आ चुका था, बट फाइनली एक अच्छा रिकवर कर चुका है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो कोरोना के टाइम पे कंपनी पचासी पैसे पे आ चुका था और पचासी पैसे का शेयर यहाँ पे साढ़े चार पाँच रुपये पे इस वक्त ट्रेड कर रहा है। तो समय के साथ ये अपडेट भी रहता है, यहाँ पे एक पॉजिटिव चीज़ हमें देखने को मिल रहा है। मैक्स टू मैक्स अगर देखा जाए तो यहाँ पे कंपनी चौदह परसेंट गिर चुका है। तो उससे भी आपको इंपॉर्टेंट चीज़ ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे इसका जो हाईएस्ट बनाया है लगभग दो सौ रुपये के आसपास, ठीक है, ये दो हज़ार साल में बनाया था।
उसके बाद आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ चार्ट पैटर्न में एक, एक और भी चीज़ ध्यान रखना है, बहुत तेज़ी से अगर ऊपर जाता है तो बहुत तेज़ी से नीचे भी आता है, ऊपर जाके सस्टेन नहीं कर पाता है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपको ध्यान रखना है। इन फ्यूचर अगर बहुत तेज़ी से यहाँ पे ऊपर गया तो आपको तुरंत यहाँ पे निकलना भी पड़ेगा, नहीं तो दोस्तों यहाँ पे क्या होगा, फिर वो रिटर्न जितना ही तेज़ी से गया उतना ही तेज़ी से आने का भी चांसेस है। बट यहाँ पे अच्छा चीज़ हमें एक देख, ये देखने को मिल रहा है कि कोरोना के बाद से 2020 के बाद से कंपनी जो है स्लो स्लो ऊपर जा रहा है, तो ये एक अच्छी बात है। जो स्लो स्लो ऊपर जाता है वो यहाँ पे जाकर सस्टेन करता है और आने वाले दिनों में ऊपर भी जाने की पूरी संभावना ज़्यादा रहती है। ठीक है, तो ये उस तरह के पेनी स्टॉक्स नहीं है कि ऊपर गया फिर नीचे आया फिर ऊपर गया नीचे आया, ये एक बड़े मार्केट लीडर शेयर्स की तरह इसका चार्ट पैटर्न का बिहेवियर है इस वक्त। तो एक अच्छा कंपनी है जो यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत निवेश कर सकते हो, लेकिन आप निवेश करने से पहले दोस्तों हर चीज़ प्रॉपर रिसर्च कर लेना, उसके बाद ही निवेश करना। हम आपको एजुकेशन पर्पज़ से बताते हैं, सिर्फ जानकारी देते हैं, अपना POINT OF VIEW आपके सामने साझा करते हैं। ठीक है, तो हमारी जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। मिलते हैं अगले video में एक और ऐसे ही जानकारी के साथ। हमारी वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।